हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? बढ़िया, मस्त रहिए, चुस्त रहिए और एंटरटेनमेंट का मज़ा लेते रहिए। कई बार देखा जाता है कि जब हम किसी शो से परेशान हो जाते हैं तो उसे जो है हम ट्विटर पे ट्रोल कर देते हैं। अब एक वजह यही है कि ओटीटी पे आप जो है जो चाहे कर सकते हैं। कई बार इस ओटीटी का या फिर सोशल मीडिया का गलत असर भी होता है। ऐसे में जो है जो टीवी शो देखते रहते हैं वो जो है अपनी मर्ज़ी का कुछ देखना चाहते हैं या जिसके लिए वो रेगुलर शो देख रहे हैं वो उसमें नज़र नहीं आ रहा है, तो ऐसे में फैंस नाराज़ हो जाते हैं। और आज की डेट में एक ट्विटर ही तो है जिस पे आप ट्रोल कर सकते हैं। अगर कुछ चीज़ पसंद आती है तो ट्रेंड कर देते हैं और अगर कोई चीज़ पसंद नहीं आती है तो उसे ट्रोल कर देते हैं। ऐसे में मैं बात कर रही हूँ आपका yeh rishta kya kehlta hai, rajan shahi का शो है, सबसे पुराना शो है, स्टार प्लस की जान है, या ये कहूँ स्टार प्लस का सबसे पुराना शो है। इस शो को कभी भी किसी ने ट्रोल नहीं किया या इस शो के बारे में मोस्टली किसी ने कुछ उल्टा सीधा नहीं बोला। भाई जोक ज़रूर बनते थे ये रिश्ता कब बंद होगा, लेकिन जब आप टीआरपी के मैटर को जानते ही नहीं हैं तो फिर आपको एक्सप्लेन करना हमारे लिए थोड़ा सा मुश्किल है। लेकिन बात आती है कि अगर आपको ये कहा जाए कि भाई आजकल जो है ये रिश्ता के प्रोडक्शन को कहा जा रहा है बहुत बेकार प्रोडक्शन है, बहुत बेकार शो है, पूरा बर्बाद कर दिया है। हम abhira को एक देखना चाहते हैं, लेकिन यहाँ साफ नज़र आ रहा है abhira ही एक नहीं होना चाहते हैं, जहाँ पे जो है अक्षरा jay soni की बहुत ज़्यादा तारीफ़ करती हुई नज़र आती हैं और उधर जो है अभिमन्यु जो है वो भी अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ रहा है। तो ये दिखाने की कोशिश क्या कर रहे हैं, हम रोज़ जो है एक उम्मीद लगा कर बैठते हैं कि हम आज खुश होने वाले हैं, abhira मिलेंगे, लेकिन हमारी आंखों में आंसू आ जाते हैं। सिर्फ rajan shahi आंखों में आंसू दिखाकर ही टीआरपी निकालना चाहते हैं। वो सोचते हैं जैसे अनुपमा ने निकाली तो वैसे ही मेरे ये अक्षरा और अभिमन्यु अलग होने से निकाल देंगे, लेकिन ऐसा नहीं होगा। ये उनका प्रूफ उन्हें दिखाई दे रहा है, लगातार उनके शो की टीआरपी धीरे-धीरे कम हो रही है। तो ऐसे में उन्होंने उस शो को काफ़ी ज़्यादा बुरा भला कहा और उसके प्रोडक्शन को ट्रोल किया। तो ऐसे में क्या आपको भी लगता है कि rajan shahi शो में कुछ ज़्यादा ही इस तरह का ड्रामा दिखा रहे हैं जो फैंस को बिल्कुल पसंद नहीं आ रहा है, या फिर सोशल मीडिया इतना एक्टिव हो गया है कि वो जो चाहता है वो कर सकता है? कमेंट करके ज़रूर बताइए। बाकी जानकारी के लिए लाइक सब्सक्राइब दोनों बनता है।